नमस्कार दोस्तों, Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आप सभी लोगों को जन्माष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएँ। देखिए, इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। ये वीडियो दोस्तों आज से तीन महीना बाद में, यानी आज से तीन महीना चार महीना आगे क्या होने वाला है, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, उस पर हम बात करने वाले हैं इस उस पॉइंट पर। देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की ब्रेकिंग खबर और मोरेटोरियम मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कि क्या होगा आज से तीन महीना आगे क्या होगा, तीन महीने बाद दो महीने बाद क्या होने वाला है, उस पॉइंट पर बात करेंगे। साथ साथ दिवाली में क्या बोनस के रूप में हम लोगों को राहत देखने को मिल सकती है या नहीं मिल सकती है, इस पॉइंट पर बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा, तो ही हमारी बात को आप समझ पाएंगे, क्योंकि आपको मालूम है Arallywood बिना सबूत का कोई बात नहीं करता। और हम जिस कॉन्टेक्स्ट में ये बात करने जा रहे हैं, वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो ही समझेंगे, अदरवाइज नहीं समझेंगे, फिर परेशान रहेंगे। देखिए, और साथ ही साथ क्या हम लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी देखने के को मिल सकती है या नहीं मिल सकती है दिवाली और दशहरा दुर्गा पूजा के टाइम पर, ठीक है, भाई दूज के आसपास। चलिए, अब वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, फिर मैं बता रहा हूँ, पूरे यूट्यूब गूगल पर पूरी दुनिया में पहली बार वीडियो देख रहे हैं ये Arallywood पर, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। यदि आप Arallywood पर फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन, वीडियो को लाइक शेयर कुछ पूछना कमेंट। यदि आप ऑनलाइन वेबसाइट वेबसाइट ब्लॉग वगैरह यूट्यूब चैनल वगैरह स्टार्ट करना चाहते हैं, उससे रिलेटेड किसी तरह की दिक्कत परेशानी है या बनाना चाह रहे हैं तो कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा, आपको सर्विस मिल जाएगी इधर से और आपको आप उससे अर्निंग कर सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप एक खबर देखो, फिर आगे की बात करेंगे। देखिए यहाँ पर Nav Bharat Times Times of India का अपडेट है। Nav Bharat Times Times of India का क्या अपडेट है दोस्तों, यहाँ पर देखिएगा। नव भारत टाइम्स का ये ऑफिशियल वेबसाइट है, Nav Bharat Times India Times Times of India का ये देखिए, ठीक है जी। अब यहाँ पर खबर क्या निकल कर आ रही है दोस्तों, खबर सबसे पहले देख लो, ये आज ही की खबर है, ठीक है। फिर वीडियो को मिस मत कीजिएगा, जिस कॉन्टेक्स्ट में मैं बात कर रहा हूँ बहुत सारा पॉइंट, बहुत सारा तथ्य हम इस वीडियो में आपसे बात डिस्कस करेंगे। सबसे पहले खबर देखिए तीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस का, that means ये आज की खबर है। आठ बज के अंठावन मिनट इन the morning में इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अकॉर्डिंग ये पब्लिश हुई है। और यहाँ पर खबर क्या है दोस्तों, यहाँ पर देखिए, देश में तीसरी लहर की दस्तक और केरल में लॉकडाउन का सुझाव, मुंबई में तीस हज़ार बेड की तैयारी, हॉस्पिटल में बेड की बेड की तैयारी। इसका क्या आप मीनिंग निकाल रहे हैं, इसका क्या मतलब आप समझ पा रहे हैं दोस्तों? उम्मीद करते हैं जो आप सभी लोग हमसे ज़्यादा समझदार हैं और उम्मीद करते हैं जो आप सभी लोग समझ गए होंगे इसका क्या मतलब हुआ, किस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है, ठीक है जी। मुंबई में तीस हज़ार एडिशनल बेड की तैयारी की जा रही है, ठीक है जी। और केरल में लॉकडाउन का सुझाव, आखिर लॉकडाउन की वजह से ही तो मोरेटोरियम और Loan पर जो ये राहत समझ रहे बात को, लॉकडाउन के बारे में बात करने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप समझिए लॉकडाउन जब लगती है कहीं या क्या कुछ होता है, जब कहीं से रिकमेंडेशन आती है, ठीक है, किसी पर्टिकुलर स्टेट में, तो उस वहाँ उस सिचुएशन, वो जो सिचुएशन है उसकी ज़रा आप कल्पना करके देखिए और उसके बाद का क्या सिचुएशन बनती है, लोगों के साथ क्या दिक्कत परेशानी होती है, उसको फील करके देखिए और फिर आप Moratorium के ऊपर बात कीजिए। और Moratorium का मतलब देखिए दोस्तों, अभी तक हम लोगों ने सिर्फ और सिर्फ Loan Moratorium के ऊपर बात करी है, Credit Card Moratorium के ऊपर बात करी है, लेकिन क्या हम सभी लोग इंडिया में एविक्शन Moratorium के ऊपर बात करी है? अभी तक इंडिया में एविक्शन Moratorium के ऊपर बात करी है? ठीक है जी, जो लोग रेंट पे रहते हैं, किराए पे रहते हैं, उसके ऊपर बात करी है? नहीं करी है, इसके ऊपर कोई चर्चा ही नहीं हो रही है। तो ध्यान रखिएगा इन सभी चीज़ों को। और आप लोग इस मुद्दे, बहुत से लोग ऐसे हैं जो मुंबई में, दिल्ली में रेंट पे रहते, किराए पे रहते, किराए पे बिजनेस करते, किराए पे ऑफिस, किराए पे दुकान, किराए पे शॉप। बात से सहमत है तो लाइक, नहीं सहमत है तो सीधा डिसलाइक, ठीक है। ये वाली खबर देख लिया मैंने, भारत टाइम्स की बता दी। अब बात करते हैं दूसरा खबर। देखिए ये गूगल पर आके आप लोग भी चेक कर सकते हो, लेकिन मैं आपकी भलाई के लिए पहले ही अलर्ट कर दे रहा हूँ, पहले ही अलर्ट कर दे रहा हूं, आप लोग समझ, समझ, सम, समय का अभी भी सदुपयोग कीजिए, अभी भी टाइम है, अभी भी यदि समय रहते हुए यदि आप लोग प्रिपेयर हो जाएंगे तो फिर आपको उस टाइम पर दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है। अब देखिए दूसरा खबर क्या है, दूसरा यहाँ पर मैंने डीएनए का भी देखिए महाराष्ट्र लॉकडाउन का इधर अपडेट आ रही है गूगल पर। अब यहाँ पर देखिए फाइनेंशियल एक्सप्रेस यानी इंडियन एक्सप्रेस का जो फाइनेंशियल वाली न्यूज़पेपर है उसका खबर देखिए, ये क्या यहाँ क्या कहा जा रहा है, यहाँ पर भी अपडेट है दोस्तों latest, Covid third wave could peak. और ध्यान से देखिएगा यहाँ पर, इसको मैं जरा एक्सपेंड करता हूँ, ओपन करता हूँ आपके लिए। देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, इसको इसका मीनिंग जरा समझिएगा इसका। यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, जो कोविड का जो थर्ड वेव है इसका पीक होगा, कब होगा दोस्तों इसका, ये अपनी चरम पर होगा, यानी ये उत्पात मचाएगी, उत्पात मचाएगा, बहुत तांडव करेगा कोविड का। ये कब करेगा दोस्तों, अक्टूबर और नवंबर 2021 में। इंटेंसी intensity expected to be one fourth of second wave. खैर इसका इंटेंसिटी ये उतना ज़्यादा घातक नहीं होगा जितना जो सेकेंड वेव था, लेकिन इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है जो परेशानी नहीं होगी। अभी देखिए कितने सारे केसेस आ रहे हैं अलग अलग स्टेट में, तो अब आप समझ सकते हैं इस बात को। और इनका रिजल्ट क्या निकलेगा, क्या क्या हम लोगों को फिर से अक्टूबर और नवंबर, देखिए अक्टूबर नवंबर फेस्टिवल का सीजन होता है, लोगों को खुशियां मनाते हैं, क्या उस खुशी में ये ये बाधा डालने के लिए आ रहा है क्या कोविड नाइन ये थर्ड वेव? ये बहुत ही दुखद बात है, ये बहुत ही विकराल समय चल रहा है दोस्तों। ये दो साल से हम लोग देख रहे हैं, 2020 को हम लोगों ने अनुभव किया, 2021 भी ऐसे ही तांडव मचा के ऐसे चलेगा तो कैसे होगा दोस्तों, ठीक है। तो हम सभी लोग यही इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे, वीडियो को मिस मत कीजिएगा। और अभी तक समझ गए होंगे कि किस पॉइंट पर बात करने वाले हैं हम, ठीक है। जब अक्टूबर नवंबर में कोरोना का जो थर्ड वेव है ये अपना पीक पर होगा तो क्या हो सकता है उस टाइम पर, आपको क्या लगता है, क्या मामला एक बार और सुप्रीम कोर्ट में जा सक जाने की उम्मीद लग रही है क्या आपको? बताना, आप दिल से बताना। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में मामला जाने का ये बिल्कुल भी मतलब नहीं होगा जो आपको ब्लैंकेट वाले Moratorium मिल ही जाएगा। ध्यान से सुनिएगा, ब्लैंकेट वाली मोरेटोरियम मिल ही जाएगा, इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। लेकिन हाँ, इसकी संभावना जता सकते हैं हम लोग, जो मामला हो सकता है हो ना हो, सुप्रीम कोर्ट में जा भी सकता है, नहीं भी जा सकता है, को, कोई न कोई लेके जा सकता है, नहीं जा सकता है, ठीक है, तो वो एक अलग मैटर है। लेकिन जब यदि जाता भी है तो फिर वही वाली तेईस मार्च 2021 को जो जजमेंट है और फिर उसके बाद जून में जो जो मामला आया वो वो मामला कहाँ चला गया। फिर विशाल तिवारी जी वाला जो बात थी, जो पिटीशन था, वो सुप्रीम कोर्ट Supreme Court ने कहा देखिए पॉलिसी मैटर है, इसमें Finance मिनिस्ट्री, RBI, भारत सरकार ही कुछ कर सकती है, इसमें हम दखल अंदाजी नहीं कर सकते हैं। तो फिर बात वहीं पर आ जाएगी। लेकिन वो तो हो गई कंसर्न अथॉरिटी की बात, लेकिन जितनी हा जितनी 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 बातें हम लोगों के हाथ में है, क्या उतना काम तो कम से कम एटलीस्ट हम लोग कर ही सकते हैं, नहीं कर सकते? आप लोग कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? तो इसीलिए इस वीडियो का मतलब यही है दोस्तों, जो आप सभी लोग अभी से फिलहाल प्रिपरेशन स्टार्ट कर लो उस टाइम के लिए, ठीक है। यदि आप अभी से प्रिपेयर नहीं रहेंगे दोस्तों तो फिर उस टाइम पर आपको दिक्कत परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि अभी आप लोगों ने देखा फर्स्ट वेव और सेकेंड वेव में, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं जो आप सभी लोग इस बात को समझ गए होंगे और अभी से आप लोग प्रिपरेशन स्टार्ट कर देंगे कर देंगे। प्रिपरेशन स्टार्ट करने का मतलब क्या हुआ? स्टार्ट करने का मतलब यही हुआ जो दोस्तों यदि आपको लगता है उस तरह की किसी तरह की, आपको तो बेहतर मालूम होगा आपकी फैमिली के बारे में, आपका हेल्थ कंडीशन के बारे में, ठीक है, तो आप उसी के अकॉर्डिंग अपने अपनी फाइनेंशियल कंडीशन को भी सही करने की कोशिश करो। दूसरा जो है अपनी हेल्थ को थोड़ी इम्यूनिटी वगैरह जो है इस इन सभी चीज़ों पर ध्यान दो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग इसीलिए बताते हैं ताकि आपको राहत मिले, ठीक है। आप समझोगे तो यदि आप स्टार्ट करते हो अभी से भी, ठीक है, तो हम लोगों का जितना भी पॉसिबल सपोर्ट है हम लोग आपको देंगे। और Arallywood के साथ आप काम स्टार्ट कर लो, बिजनेस स्टार्ट कर लो, ठीक है। और साथ ही साथ अभी टाइम स्टार्टिंग है हम लोगों का 1550 से मिनिमम स्टार्ट है। इसमें आपको कंप्लीट सॉल्यूशन वगैरह, सर्विस वगैरह मिलेगी, जिससे कि आपका भी, आप अपनी बिजनेस को भी ग्रो कर सकते हो। और यदि आपका कोई ऑफलाइन बिजनेस है तो उसको आप ऑनलाइन लेकर आ जाइए, हमारे पास सॉल्यूशन है, आप लोग लीजिए, कॉन्टैक्ट कीजिए, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है आप समझ जाइए और साथ ही साथ इसी के अकॉर्डिंग अपने आप को ढाल लो, प्रिपेयर कर लो। और मेरा बात याद रखिएगा, फिर उस टाइम पर भी हम रहेंगे ही रहेंगे, हम लोग Arallywood इतने टाइम से देख ही रहे हो आप, ठीक है, उस टाइम पर भी रहेंगे हम, उस टाइम पर भी आपसे बात करेंगे, दीपावली, दशहरा, दुर्गा पूजा, दीपावली, उस टाइम पर भी बात करेंगे। तो इसीलिए कहने का मतलब यही है, अभी से सम, समय का वैल्यू देना स्टार्ट कीजिए और कोशिश कीजिए।
सीखने का कोशिश कीजिए, स्टार्ट करने का। हम लोगों के पास सारा सॉल्यूशन अवेलेबल है और सॉल्यूशन लेके अभी से यदि आप उस पर वर्क करना स्टार्ट कर देंगे दोस्तों, तो उस टाइम पर आपको कुछ फील ही नहीं हो। कहने का मतलब क्या है, जिस तरह से किसान अपनी फसल को लगाने के लिए बीज बोता है, पहले धान, देखिए धान गेहूं की खेती कैसे, धान की खेती कैसे होती है जो हम लोग राइस खाते हैं, तो सबसे पहले उसका बीज बोया जाता है, फिर उस बीज जब थोड़ा पौधा बड़ा होता है तो फिर उसको खेत से क्या करते हैं, उसको निकालते हैं, फिर उसको जाके जहाँ बोना होता है वहाँ पर उस पौधे को लगाते हैं फिर से, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या, फिर वो जो चार महीना पाँच महीना में होता है फसल होता है, फिर जाके उसको कितनी सारी मेहनत होती है। ठीक यही हर बिजनेस का यही कॉन्सेप्ट है, ठीक है। हर बिजनेस में, हर जॉब में यही कॉन्सेप्ट है। तो आपको उस कॉन्सेप्ट को पकड़ना पड़ेगा और स्टार्ट करना पड़ेगा। अभी टाइम है, टाइम से पहले ही मैंने टाइम है अभी, तो अभी आप प्रिपेयर कर लीजिए, ठीक है। तो अदरवाइज फिर आपको उस टाइम पर दिक्कत परेशानी होगी, तो फिर आप फिर समझ रहे हो ना बात को, पूरी दुनिया परेशान है यार, किसी को ही बोलोगे तो उसके पास जितना रिसोर्सेस होगा उतना ही वो आपकी मदद कर पाएगा, ठीक है। तो इन सब चीज़, इन ये जो मैं जो मैंने बात बताया अभी, इस चीज़ को याद रखिएगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं फिनिश दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते आप सभी लोगों को जन्माष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो अच्छा, एक और चीज़ बात करते हैं, दिखाते हैं आपको, जो एक कमेंट भी आई हुई थी इसी कॉन्टेक्स्ट में, तो मैं ज़रा उस कमेंट को भी ले लेता हूँ, ज़रा ये ओपन हो जाता है फिर बात करेंगे। तब तब तक हम बात कर लेते हैं दोस्तों, इसका बात कर लेते हैं। देखिए ज़रा दिखाते हैं अक्टूबर नवंबर का, ज़रा मैं आपको कैलेंडर खोल के रखता हूँ, कैलेंडर खुला हुआ है, खोल के रखा हम लोगों ने। देखिए नवंबर में क्या है दोस्तों, अक्टूबर नवंबर में क्या था, फाइनेंशियल टाइम, फाइनेंशियल एक्सप्रेस बता रहा बता रहा है अक्टूबर नवंबर में क्या होगा दोस्तों, peak hour, peak time, peak time होगा इसका। तो देखिए नवंबर का कैलेंडर है हम लोगों के पास, यहाँ पर देखिएगा नवंबर में क्या है दोस्तों, दिवाली भी है यहाँ पर देखिएगा नवंबर में, और अक्टूबर में भी फेस्टिवल है। तो सोच लीजिए दिवाली के टाइम पर, दशहरा के टाइम पर इस तरह का सिचुएशन अपने आप में यार बड़ी ख़राब लगता है यार, बड़ी दयनीय स्थिति लगती है, ठीक है। तो अभी से जब आप प्रिपेयर रहेंगे, ठीक है, तो आपको राहत वाली बात होगी। अच्छा, दूसरी बात बात करते हैं यहाँ पर देखिएगा ज़रा मैं वो इसका कमेंट खोलता हूँ। ये देखिए कमेंट हम लोगों ने लगाया हुआ है, कमेंट आया हुआ था कल वाली वीडियो में, सुप्रीम कोर्ट सख्त वाली वाली जो हम लोगों ने डिस्कशन करी थी, इसमें अशोक गुप्ता कह रहे हैं, यहाँ पर देखिएगा, अशोक गुप्ता पूछ रहे हैं नहीं मिला मोरेटोरियम आवेदन पत्र देने के बाद भी। समझ रहे हो बात को, क्या मतलब हुआ इसका, नहीं मिला मोरेटोरियम एप्लीकेशन देने के बाद भी, समझ रहे हो बात को, यानी आपने किसी जॉब के लिए अप्लाई किया, ध्यान से सुनिएगा मैं जो बात बता रहा हूँ एग्जाम्पल दे रहा हूँ। आपने किसी जॉब के लिए आप एलिजिबल हो, ध्यान से सुनना, आपने किसी जॉब के जॉब जो कोई जो पोस्ट, जिस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है उस उस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो। एलिजिबल का मतलब क्या हो, आप योग्य हो। लेकिन इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं होता है जो आपने एप्लीकेशन अप्लाई कर दिया और आपको वो जॉब मिल ही जाएगा। ठीक इसी तरह से जिस तरह से कि RBI ने रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 निकाला, ध्यान से सुनिएगा, मैं वही बात करूंगा जो ऑफिशियली RBI या या कंसर्न अथॉरिटी ने करी है, ठीक है। RBI ने अपनी रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 में क्या क्या कहा था, जो आप दो साल तक Moratorium ले सकते हैं, दो साल तक रीस्ट्रक्चरिंग ले, ले सकते हैं if your loan, यदि आपका Loan अकाउंट क्या है दोस्तों, स्टैंडर्ड है इकतीस मार्च 2021 तक, ठीक है जी। अब 31 मार्च 2021 तक आपका Loan अकाउंट स्टैंडर्ड है तो आप एलिजिबल हैं, आप ले सकते हैं, लेकिन इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं हुआ जो आपको Loan Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। तो ये डिपेंड कर इस ये इस ये जो डिपेंड करेगा दोस्तों, ये डिपेंड करेगा इनकम, ध्यान सुन सुनिएगा, इनकम वाइबिलिटी पर, या आपकी जो बिजनेसमैन हो तो आपकी बिजनेस वाइबिलिटी पर, ठीक है। आपकी जो जॉब जॉब करते हो, जॉब लॉस हो गया तो जॉब में जो आपकी यानी फ्यूचर पे आपका प्रोजेक्शन ऑफ your income कैसा रहने वाला है, ठीक है। तो उन सभी चीज़ों को बैंक देखती है। और सबसे बड़ी बात जो कोई बैंक एनबीएफसी वाला आपको बताएगा नहीं, बैंक जब कभी आपको Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग ग्रांट करती है दोस्तों, तो उस केस में बैंक आपकी जो सिबिल है सिबिल है उसको एनालाइज करती है, ठीक है। रीपेमेंट बिहेवियर आपका रहेगा सही से तो ही आपको वो देगा, ये कोई नहीं बताएगा ये, ठीक है। साफ साफ कोई बैंक एनबीएफसी नहीं होगी क्योंकि वो उनका पॉलिसी है, कोई बात डिस्क्लोज नहीं करना चाहता, समझ गए बात को। तो ये सारी चीज़ें, और ये हमने आप लोगों को एक बार बताया था, एलआईसी ने अपनी इन सभी एलआईसी ये पॉलिसी को मेंशन किया हुआ, हमने लिंक भी बताया था, याद है ना आपको, दो तीन चार महीने पहले, ठीक है। तो इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं फिनिश दोस्तों। मैंने सारा चीज़ आपको प्रूफ के साथ, तथ्यों के साथ आपके सामने एक्सप्लेन करी और उम्मीद करते हैं जो आप मेरी बात से सहमत हो, होंगे हंड्रेड परसेंट। इसी के साथ मैं इस वीडियो को कर देता हूँ फिनिश दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करते हैं आपका फैमिली, आप घर परिवार आपका, ठीक है, सब कुशल मंगल होंगे और आप कुछ ना कुछ करते रहिए, सीखते रहिए और इन सभी चीज़ों के बारे में न्यूज़ पढ़िए, ये सारी चीज़ें जानकारी रहेगी आपको। गूगल पर गूगल करके देख लीजिएगा, मैं कितनी साफ साफ बताता हूँ ताकि आप सभी लोग इसको पढ़ सकें, देख सकें और यहाँ से आपको ढेर सारी चीज़ सीखने को, जानने को भी मिलेगी, ठीक है। चलिए दोस्तों, इसी के साथ वीडियो करते हैं फिनिश। वीडियो देखने के लिए आप सभी दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you. और जो लोग Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग अभी अप्लाई नहीं किए हैं, RBI का रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 के तहत जो RBI ने 5 मई 2021 को निकाला था, उसके तहत आप Moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन हाँ, एक चीज़ ऐसा भी हो सकता है जो RBI का जो ये रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 है दोस्तों, ये 3.0 में कन्वर्ट हो जाए। अभी मैं प्रिडिक्शन कर देता हूँ, अभी मेरे माइंड में आ गया अभी, ठीक है। तो ये भी हो सकता है यदि उस टाइप से सिचुएशन बनता है जैसा कि अभी सेकेंड वेव में बना और फर्स्ट वेव में बना, तो फर्स्ट वेव में जब बना था तो दोस्तों वहाँ पर Moratorium एक्सटेंशन आ गया, Moratorium एक्सटेंशन आ गया, ठीक है। और Moratorium एक्सटेंशन के बाद दोस्तों रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 1.0 आ गया और फिर जब सेकेंड वेव बना, सेकेंड वेव आया तो यहाँ पर रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 आ गया। अब यदि थर्ड वेव भी आ जाता, दस तक तो दे ही दिया है, तो थर्ड वेव भी आ जाएगा और इसका इसका ये सिचुएशन को एनालाइज करते करते RBI, आपको क्या लगता है RBI कदम नहीं उठा रही होगी अभी से? अभी से सारी सरकारें, जितनी भी सरकारें हैं, जब अभी से प्रिपरेशन जब स्टार्ट कर दी तो RBI के ऊपर कितनी बड़ी जिम्मेदारी है, वो भी अभी से पूरी कमर कस ली है तैयारी करने के लिए, ठीक है। सभी बैंक एनबीएफसी, इसीलिए मैंने पिछले वीडियो में बताया था, दो तीन कल परसों बताया था, जो RBI के जो डिप्टी गवर्नर साहब हैं उन्होंने हाँ डिप्टी गवर्नर साहब ही, उन्होंने अभी जो स्मॉल Finance बैंक उन का जो एम डी सी जो उनके साथ मीटिंग करी हुई है। आने वाले टाइम पे हो सकता है आपको जितने भी बैंक हैं, जितने भी एन बी एफ सीज हैं, उन सभी का जो बॉसेज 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 हैं, एम डी सी ओज वगैरह, ठीक है, मैनेजमेंट टीम, उनके साथ RBI के गवर्नर साहब मीटिंग वगैरह ले सकते हैं, ठीक है, ये उस पीरियड को ध्यान में रखते हुए, ठीक है जी। और जो लोग अप्लाई नहीं किए अप्लाई कर लीजिएगा। और हम लोग, हमें लगता है ऐसा लगता ही नहीं, हंड्रेड परसेंट हो सकता है ऐसा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। जस्ट मैं ये ये मैं जस्ट एक अनुमान लगा रहा हूँ सिचुएशन को देखते हुए इस न्यूज़ के कॉन्टेक्स्ट में, जैसा मैंने अभी बताया, ठीक है। तो ये हो सकता है RBI का कोई रेजोल्यूशन फ्रेमवर्क 3.0 आ जाए उस टाइम पर, ये गारंटी नहीं है। मैं जस्ट ये एक अब एजुकेशनल पर्पस में बता रहा हूँ, एजुकेशनल नॉलेज पर्पस के लिए, ठीक है। आए नहीं आए वो अलग अलग बात है, लेकिन ऐसा सिचुएशन के अकॉर्डिंग हम लोग विचार कर ही सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हर किसी का Loan चल रहा है, हर कोई चाहता है लोगों को राहत मिल जाए, ठीक है। लेकिन डिपॉजिटर के बारे में भी सोचना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। डिपॉजिटर जो जो पैसा जमा किए हैं, जिसके बिहाफ पे आ, हम सभी लोगों को Loan मिलता है दोस्तों, तो उस डिपॉजिटर का भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। उसी डिपॉजिटर के बद बदौलत ही आप हम सभी लोगों को Loan मिलता है। यदि वो डिपॉजिटर बैंक बैंक में पैसा डिपॉजिट नहीं करे तो बैंक बैंक बिल्कुल भी Loan दे, दे ही नहीं पाएगी वो, ठीक है ना, बिल्कुल भी नहीं दे सकती है Loan. तो आपको मालूम है फिर जब फिर क्या होगा, फिर बैंकों में क्या होगा, ठीक है। तो ये हमें बैंक, RBI, हर किसी को डिपॉजिटर का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखनी चाहिए, और ताकि उनको भी उनके ही पैसे पर तो बैंक, देखो एक चीज़ समझिए ज़रा, मैं बता रहा हूँ, यदि कोई डिपॉजिटर चाहे वो एफडी कराया हुआ हो, एफडी वगैरह है या फिर उसका को या सेविंग अकाउंट में भी डिपॉजिट वगैरह है, तो जितना आप मान लो, देखो इस पर एक सेविंग अकाउंट में कितने परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट वगैरह देता है, कोई बैंक देता है आपको चार परसेंट देता है, कोई साढ़े तीन परसेंट देता है, कोई सात परसेंट देता है, कोई छः परसेंट देता है, ठीक है। सेविंग अकाउंट में भी देखते हो छः परसेंट सात परसेंट कुछ प्राइवेट बैंक है जो आपको देता है, और एफडी वगैरह पर रेट ऑफ इंटरेस्ट वगैरह आपको मालूम ही है। जब यहाँ पर एफडी जो सेविंग वाले डिपॉजिटर वाले डिपॉजिटर हैं उनको तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कम मिलता है, देखो देखो डिपॉजिटर को rate of come rate of interest मिलता है, लेकिन वही इसी के पैसे पर बैंक क्या करती है, इसको हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट वो लेती है। तो तो जब लेती है हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट, इसको देती कम है और इसी के बदौलत वो Loan दे पाती है, तो अब बैंकों को थोड़ा इसका भी ख्याल करनी चाहिए, ठीक है। तो अब आप समझ सकते हैं सारा चीज़ दूध का दूध पानी का पानी आप लोग डिसाइड कर लीजिए, लेकिन हाँ थोड़ा सा आप लोग सीरियस हो जाइए, समय का इस्तेमाल इस्तेमाल कीजिए। मोबाइल, मैं हमेशा बार बार बोलता हूँ, मोबाइल दोस्तों, मोबाइल और इंटरनेट दुनिया का सबसे पावरफुल डिवाइस है, और ये इसका यदि आपने सही से इस्तेमाल कर लिया तो फिर अभी के टाइम की मैं बात कर रहा हूँ, जितना अभी इंडिया में जितनी ज़्यादा इंटरनेट और जितना ज़्यादा डिजिटल डिजिटलाइजेशन है, उतना ज़्यादा आप इस बात को समझ रहे होंगे, ठीक है। इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं फिनिश। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you. और उम्मीद करते हैं जो आप सभी लोग कुशल मंगल रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, टेंशन फ्री रहिए। आने वाले कल के कल वाली वीडियो देखिए, कुछ मैं एक बात बता रहा हूँ, जब हम लोग लोगों से बात करते हैं तो लोग बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, अपनी समस्या को बताते बताते बताते, फिर उसको गाइडेंस देते देते कई बार ऐसी बात निकल जाती है, लोग इमोशनल हो जाते हैं, इतनी ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, ब्रेक डाउन हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। अब हम लोगों को भी काफ़ी ज़्यादा बात समझ ही रहे हो यार, जब सामने वाला बंदा इमोशनल है तो फिर बात ठीक है। तो ये सभी सिचुएशन दोस्तों देखिए, जितना आपके हाथ में है, ठीक है, जो काम आपके अंडर है उस काम को कीजिए, जो काम आपके अंडर में नहीं है, ठीक है, और यदि लगता है आपको उसको करने से आपको ये होगा तो सबसे पहले जो जितना आपके अंडर में है तो उसको कीजिए, बाकी तो बाद की बात गई, ठीक है। तो हो सकता है जो आपके अंडर है उसको निपट लेंगे, उसको कर लेंगे तो फिर आपको राहत मिलेगी, ठीक है। अब जो आपके अंडर नहीं है उसको हासिल करने की कोशिश करेंगे तो इसकी कोई गारंटी नहीं है जो वो आपको मिल ही जाएगा, ठीक है, मिल ही जाएगा। लेकिन जो आपके अंडर में है यदि उसको आप अचीव करने का, उसको यदि आप करने का कोशिश करेंगे तो इसकी हंड्रेड परसेंट की गारंटी है दोस्तों। जरा मैं यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ पर देखो, जो आपके अंडर में है और उसको यदि आप करने की कोशिश करेंगे तो उसकी हंड्रेड परसेंट की गारंटी है, यदि आप उसको राइट वे, सही वे में करेंगे तो ये आपको हासिल हो सकता है, ये अचीव हो सकता है। लेकिन जो दूसरे के अंडर में है और उनसे आप लेने की कोशिश कर रहे हैं तो उसकी कोई चांसेस उसकी बिल्कुल नहीं के बराबर है, उसकी चांसेस फिफ्टी फिफ्टी बोल सकते हैं, या जो जितनी भी परसेंटेज बोलो वो उतनी परसेंटेज है जो वो दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता है। यदि दे दिया तो अच्छी बात है, नहीं दिया तो फिर आपके लिए बुरी बात होगी, ठीक है। तो यदि कोई व्यक्ति कुछ भी देगा, चाहे बैंक हो, एनबीएफसी हो, तो वो बहुत सारी चीज़ें देखता है, आप लोगों का समझते हैं इस चीज़ को। तो इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने सोचा चलो आप सभी लोगों को कोई ये, ये वाली बात बताया जाए, अभी से प्रिपेयर हो जाइए, ठीक है। तो इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं फ्रेंड्स। दोस्तों वीडियो देखने आप दिल, आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.